शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजार की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं यहां पर कृषि फसल बाजार का अपडेट लेकर। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार एनसीडीईएक्स कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, सुबह के मुकाबले किस कृषि फसल में कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ रही है और सबसे इंपॉर्टेंट जानकार क्या बता रहे हैं कि आगे जाके किस कृषि फसल में कितनी मंदी तेजी बन सकती है, क्या लेवल्स रह सकते हैं, ये सब जानने की कोशिश करेंगे बाजार की चाल के अंदर। और शुरुआत करेंगे हम यहाँ पे सबसे पहले मसालों से। मसालों में देख रहे हैं कि धनिया आज अप्रैल वायदा 11,050 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 11,226 का हाई भी लगा चुका है और जो धनिया का अप्रैल वायदा है वो इस समय आधे फीसदी की गिरावट के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि जो धनिया वायदा है अप्रैल वायदा एनसीडीएक्स पर आज हफ्ते के दूसरे कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में एक नरमी के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। हालांकि 11,000 के ऊपर है। हम काफी दिनों से देख रहे थे कि जो धनिया है फ्यूचर में 10,000 की रेंज में ट्रेड करता नजर आ रहा था, बीच में तेजी भी बनी थी लेकिन वहां पे सस्टेनेबिलिटी नहीं देखने को मिली। उसके बाद हमने देखा कि धनिये में अचानक से यहां पर आज उछाल देखने को मिला है। कल को भी जो धनिया वायदा था 11,000 के ऊपर ही था, आज भी देख रहे हैं जो धनिया वायदा है 11,000 के ऊपर ही ट्रेड करता नजर आ रहा है। आपको बता दें कि फंडामेंटली अगर धनिया की ओर देखा जाए तो फंडामेंटल साइड से धनिया मजबूत ही है, बुआई कम हुई है और जो पाइपलाइन है धनिया की खाली है। विदेशों में जो माल चल रहा था बल्गेरिया का, रोमानिया का, वो भी लगभग समाप्त होने को है और जो माल है वहां का वो पर्याप्त नहीं है कि पूरे वैश्विक स्तर की जो डिमांड है उसको पूरा कर पाए, जिसकी वजह से आगे जाके अभी धनिये में तेजी देखने को मिल सकती है। आगे अगर एक्सपोर्ट डिमांड अच्छी रहती है तो धनिये की जो कीमतें हैं उनमें जोरदार उछाल देखने को मिल सकता है। जानकारों के मुताबिक धनिया कारोबारियों को इस समय अभी कुछ धनिया होल्ड भी कर लेना चाहिए, थोड़ा बचा के रखना चाहिए, जिससे कि आने वाले समय में धनिया अच्छी तेजी में बेचा जा सके। आपको बता दें कि जानकारों के अनुसार धनिया जून, जुलाई और अगस्त इन तीन महीनों में कम से कम 18,000 से 18,500 के लेवल दिखाता हुआ नजर आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान धनिये में तेजी वाला रहने वाला है। इसी के साथ मसालों में बात करें यहां से अगर आप जीरे की, तो जीरे का मार्च वायदा देख रहे हैं 21,260 पर कारोबार करता नजर आ रहा है, 21,430 का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी की करेक्शन जीरे में बनती नजर आ रही है। देख रहे हैं कि जो जीरे का मार्च वायदा है उसमें आज हल्की सी करेक्शन देखने को मिली है कल के मुकाबले, लेकिन अच्छी बात यह है कि जीरा एनसीडीईएक्स पर आज भी हफ्ते के दूसरे कारोबारी दिन भी 21,000 के ऊपर सस्टेन के सस्टेनेबिलिटी के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। जीरा 21,000 के ऊपर कारोबार करता दिखाई दे रहा है। जीरे के फंडामेंटल्स की बात करें तो धनिया की तरह ही जीरे की पाइपलाइन खाली है। मुख्य उत्पादक राज्यों में जीरे की बुआई कम देखने को मिली है और आगे एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ने से जीरे की कीमतों में उछाल देखने को मिल सकता है। चाइना की तरफ से जीरे की जो निर्यात मांग है वो निकल के सामने आ सकती है, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों में उछाल देखने को मिल सकता है। अभी एनसीडीएक्स पर जीरा 21,000 के लेवल दिखा रहा है। वहीं पे लगभग मान के चलिए एक महीने के अंदर अंदर जो जीरा है वो बाईस हजार से लेकर साढ़े बाईस हजार तक के लेवल दिखा सकता है। जीरे में अभी एक महीने के अंदर और तेजी देखने को मिल सकती है और जून, जुलाई, अगस्त में जो जीरा रहेगा वो कम से कम चौबीस हजार से लेकर पच्चीस हजार के भी स्तर दिखा सकता है, ऐसा जानकारों का मानना है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि अगर धनिया और जीरे की जो आवकें हैं, जो माल आएगा भी मंडियों में, उससे इनकी बाजारों पर प्रेशर भी जरूर पड़ेगा, कीमतें टूटेंगी भी। तो जो कारोबारी ऊंची कीमतों पर खरीदारी पहले खरीद इसमें मसालों में खरीदारी से रह गए थे तो वो निचले स्तर पर खरीदारी में रह सकते हैं। आगे जाके मसालों में तेजी ही बनी रहने की उम्मीद दिखाई दे रही है। धनिया जीरे के साथ साथ काली मिर्च हुआ, लाल मिर्च हुई और हल्दी हुई, इनमें भी तेजी का ही रुझान देखने को आगे और मिल सकता है। तो ओवरऑल रुझान मसालों में तेजी वाला ही रहने वाला है। इसी के साथ बात करें यहां से अगर आप ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो ग्वार गम का फरवरी वादा देख रहे हैं ग्यारह हजार सात सौ चौरासी पर ट्रेड कर रहा है, सवा एक फीसदी की करेक्शन है। और ग्वार सीड का फरवरी वादा तिरसठ सौ इक्कीस पर ट्रेड कर रहा है, आधे फीसदी की करेक्शन के साथ। देख रहे हैं कि कल ग्वार गम और ग्वार सीड में जो एक हल्की सी मामूली सी बढ़त देखने को मिली थी, अब वहां से ग्वार गम और ग्वार सीड का जो वायदा बाजार है थोड़ा सा फिसला है। वहीं जानकारों के अनुसार ग्वार गम और ग्वार सीड में इस पूरे कारोबारी सप्ताह ऊंची कीमतें तो रहेंगी, लेवल्स इसी के आसपास रहेंगे जो अभी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन एक कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। कंसोलिडेशन यानी कि एक सीमित दायरे में जो कीमतें हैं वो देखने को मिलेंगी अभी ग्वार गम और ग्वार सीड की। तो इस कारोबारी सप्ताह ग्वार गम और ग्वार सीड में जानकारों के मुताबिक जो कारोबार रहने वाला है वो एक सीमित दायरा ही देख रहने वाला रहने वाला है। यहीं से बात करें अगर अब बिनौला खल की, तो बिनौला खल का फरवरी वादा देख रहे हैं बत्तीस सौ सड़सठ पर ट्रेड कर रहा है, बत्तीस सौ सत्तानवे का ही लगा चुका, आधे फीसदी की तेजी है। और मार्च वायदा बत्तीस सौ अस्सी पर है, बत्तीस सौ अट्ठानवे का ही लगा चुका है। बिनौला खल में देख रहे हैं कि आज जो कीमतें हैं तैंतीस सौ की ओर जाते हुए नजर तो आ रही है, लेकिन तैंतीस सौ का जो आंकड़ा है आज शायद टच ना हो पाए, और अगर टच हो जाए तो अच्छी ही बात रहेगी। बिनौला खल में देख रहे हैं कि यहाँ से अभी जो कीमतें हैं अब आगे ठीक ठाक ही रहने वाली, अब बिनौला खल की जो कीमतें हैं यहाँ से अभी कुछ सुधर सकती हैं।
जानकारों के मुताबिक इस कारोबारी सप्ताह बिनौला खल में 3300 के ऊपर के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। वहीं जब 3300 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी देखने को मिलती रहेगी तो बिनौला खल में हो सकता है कि आगे और कुछ तेजी बनती नजर आए। जब तक 3300 का आंकड़ा नहीं टूटता है बिनौला खल की कीमतों में इस कारोबारी सप्ताह या आने वाले समय में, तब तक बिनौला खल की जो कीमतें हैं वो एक सीमित दायरे में ही देखने को मिलेंगी। और जैसे ही 3320 का आंकड़ा टूटेगा बिनौला खल में, फिर 3400, फिर 3550 और फिर आगे मार्च तक 4000 तक के भी टारगेट्स बिनौला खल में देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में तेजी वाला ही रहने वाला है। फंडामेंटल्स की साइड से भी बिनौला खल में तेजी का ही रुझान है। फंडामेंटल भी बिनौला खल के मजबूत ही नजर आ रहे हैं। आगे जाके बिनौला खल की अच्छी डिमांड निकलने की उम्मीद है, जो कीमतों को और ज्यादा पंख लगाती हुई नजर आएगी। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब कैस्टर सीड की, तो कैस्टर सीड में देख रहे हैं कि ठीक ठाक ही लेवल्स हमने कल को आते हुए देखे थे, लेकिन उसके बाद देख रहे हैं कि जो कैस्टर सीड का वायदा बाजार है यहाँ से ऊपरी स्तरों से कुछ लुढ़का है। कैस्टर सीड की जो कीमतें हैं वहां पर ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली बनती नजर आई है। कैस्टर सीड की जो कीमतें हमने 7000 के पार जाती हुई देखी थी, अब देख रहे हैं कि कैस्टर सीड का फरवरी वायदा अड़सठ सौ चालीस पर ट्रेड करता नजर आ रहा है आधे फीसदी की बढ़त के साथ। हमने 6900 के भी ऊपर कैस्टर सीड की कीमतें जाते हुए देख ली है, 7012 तक का हाई लगते हुए देख लिया है, लेकिन फिर वहां से कीमतें थोड़ी फिसली थी। जानकारों के मुताबिक हो सकता है कि इस कारोबारी सप्ताह में कैस्टर सीड का वायदा बाजार एक सीमित दायरे में रहे, जो कि छियासठ सौ से लेकर 6900 के बीच में रहे, लेकिन इसके बाद कैस्टर में अभी आगे और तेजी आने की उम्मीद जानकार बता रहे हैं, जो कि 7000 के बाद 7100 का भी लेवल दिखा सकती है। और अगर उसके ऊपर सस्टेन होती हैं कीमतें तो और अच्छी तेजी कैस्टर में देखने को मिल सकती है। फंडामेंटली साइड भी कैस्टर की कीमतों में तेजी का ही रुझान है, फंडामेंटल्स कैस्टर के स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब soyabean की, तो soyabean में देख रहे हैं कि हम फरवरी वायदा 6740 पर ट्रेड कर रहा है, 6750 का ही लगा चुका है, ढाई फीसदी की तेजी है। और मार्च वायदा 6786 पर ट्रेड कर रहा है, 6786 का ही हाई है, तीन फीसदी का ऊपरी सर्किट soyabean के मार्च वायदे में देखने को मिल रहा है। हम देख रहे हैं कि विदेशों में जो soyabean में लगातार तेजी देखने को मिल रही है, उसका असर घरेलू वायदा और हाजिर बाजार दोनों पर ही देखने को मिल रहा है। ब्राजील और अर्जेंटीना में soyabean के उत्पादन में जो लगातार कटौती के अनुमान लगाए जा रहे हैं, उसके चलते विदेशों में जो तेजी आई है, अमेरिकी soyabean वायदा तेज देखने को मिल चुका है, 1600 के ऊपर जा चुका है और घरेलू वायदा बाजार भी अब धीरे-धीरे तेजी की ओर ही जाता हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ से जो जानकार अब अनुमान लगा रहे हैं घरेलू वायदा का soyabean का, वो लगा रहे हैं कि 6900 से 7000 तक soyabean की कीमतें अभी देखने को मिल सकती हैं आने वाले दिनों में, और अगर कीमतें उसके ऊपर सस्टेन होती हैं तो 7000 के भी जो पार है soyabean की कीमतें जाती नजर आ सकती हैं। तो फंडामेंटली अगर भारत में अगर प्रोडक्शन बढ़ा है soyabean का, अगर सोपा के द्वारा ऐसा अनुमान जताया गया था जो जिसमें सोपा ने कटौती भी करी, उसके बावजूद भी जो सोयाबीन का वायदा बाजार है इस बार अच्छा खासा ही देखने को मिल रहा है। वायदा बाजार ज़्यादा टूटता हुआ नजर नहीं आया है। और इसी बीच एक और खबर निकल के सामने आई है कि इंडोनेशिया का जो आ, ट्रेड मिनिस्ट्री है, वहाँ के जो ट्रेड मिनिस्ट्री है उन्होंने कहा है कि आने वाले समय में जिस हिसाब से सोयाबीन की कीमतों में पूरे वैश्विक स्तर पर तेजी बनी है, तो ये भी हो सकता है कि सोयाबीन से जो बने उत्पाद हैं जैसे कि सोया मिल्क हुआ, सोयाबीन पाउडर हुआ, सोयाबीन टोफू हुआ, उसमें भी तेजी देखने को मिल सकती है। और आपको बता दें कि जो एशियन कंट्रीज़ हैं जैसे कि चाइना, इंडोनेशिया, मलेशिया, यहाँ पर सबसे ज़्यादा सोयाबीन का इस्तेमाल किया जाता है। एशियन कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा सोयाबीन की खपत की जाती है, जिसकी वजह से अगर सोयाबीन की सप्लाई की चिंता रहती है और सप्लाई आ, कम आगे देखने को मिलती है तो उसके मद्देनज़र जो सोयाबीन प्रोडक्ट्स हैं उनकी भी कीमतों में उछाल देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन की कीमतों में आगे तेजी वाला ही रहने वाला है। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में किस कृषि फसल में कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और जानकारों का क्या कहना है कि आगे जाके किस कृषि फसल में क्या लेवल्स रह सकते हैं और कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना हुआ है Market Times TV पर।
दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।